Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu. A very warm welcome all of you in this session. Student, आज हम यहाँ पे General Science के कुछ इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू करेंगे जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके प्रीलिम्स के अंदर, राइट। आपका प्रीलिम्स आपको सबको पता ही है 11 फेब को हमारा प्रीलिम्स होने जा रहा है for Haryana civil services, right. और इसके लिए हमारा एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव चल रहा है स्टूडेंट यूट्यूब के ऊपर free of cost, that is Abhyas 2.0, right, जिसमें मेरी पूरी टीम जो है स्टूडेंट वो क्या वो यहाँ पे you know students को प्रैक्टिस करवा रही है, राइट, सो that her student का जो प्रीलिम्स है वो तो बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए, राइट। ओके ओके स्टूडेंट, तो आज हम यहाँ पे General Science करेंगे स्टूडेंट। ओके, तो General Science करेंगे स्टूडेंट यहाँ पे हम, और उसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस यहाँ पे हम करेंगे। Wait one second student. Okay okay student, तो General Science के यहाँ पे हम स्टूडेंट केमिस्ट्री का पोर्शन आज हम स्टार्ट करेंगे, राइट, केमिस्ट्री पढ़ेंगे, राइट। बिफोर that इसी ईयर स्टूडेंट हरियाणा जीके के लिए हमारी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे अवेलेबल है स्टूडेंट, जिसमें आपको 500 एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे, right. It is avail offer जो है student that is only 400 rupees. आप 400 में अवेल कर सकते हैं हरियाणा जीके की टेस्ट सीरीज़, राइट। आपको सबको पता ही है स्टूडेंट हरियाणा जीके कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसकी वेटेज भी काफ़ी अच्छी खासी है। पहले नहीं थी बट हाँ हरियाणा जीके आएगी स्टूडेंट, ये डेफिनेटली श्योर है, ठीक है। तो हरियाणा जीके तो आपको पढ़नी ही पड़ेगी स्टूडेंट, तो हरियाणा जीके आप ध्यान से पढ़िए, ठीक है। और उसको पढ़ने का बेस्ट तरीका है स्टूडेंट कि आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कीजिए, right. Okay okay, so HCS prelims test series जो है स्टूडेंट, इसमें नंबर ऑफ टेस्ट जो हैं दैट इज़ 26, राइट। और ये आपको 6500 रुपीज़ में आपको मिलेगी स्टूडेंट, जिसमें आप आपके कुछ सेक्शनल टेस्ट होंगे जीएस के, कुछ आपके सी सेट के होंगे, राइट। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आराम से, तो आप ये टेस्ट सीरीज़ भी आप यहाँ पे अवेल कर सकते हैं, राइट। ओके, इसमें कंप्लीट जनरल स्टडी के जो टेस्ट होंगे वो 4 रहेंगे और सी सेट के कंप्लीट टेस्ट आपके 4 ही रहेंगे, ठीक है। तो आप फटाफट से जाइए और इसके लिए रजिस्ट्रेशन कीजिए, बिकॉज टेस्ट सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है student for clearing your prelims, ठीक है। प्रीलिम्स के अंदर सारा खेल ही प्रैक्टिस का, ठीक है, टाइम मैनेजमेंट का, राइट, इसी का रहता है, ठीक है। एमसीक्यू की फॉर्म में आप रिवीजन कर सकते हो कॉन्सेप्ट की, राइट। ओके, सो ठीक है स्टूडेंट, तो मूव करते हैं स्टूडेंट हमारे क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, ठीक है जी। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, आप फटाफट से क्वेश्चन को पढ़िए, उसको अटेम्प्ट कीजिए। पॉज ज़रूर लेना है स्टूडेंट, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप क्वेश्चन में पॉज ना लो, ठीक है। आप बस सिर्फ मेरे को सुन ही रहे हो, आप खुद से प्रैक्टिस कर ही नहीं रहे हो। तो जब भी मैं क्वेश्चन को आपके सामने आए उसी टाइम पे आप पॉज लीजिए, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए एंड then move forward, ठीक है। और अगर आपका गलत होता है ठीक है, तो आप देखिए कि गलत क्यों है मेरा क्वेश्चन, क्या लॉजिक है इसके पीछे का, राइट। तो ये हर चीज़ आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए स्टूडेंट, ठीक है जी। ओके, तो क्वेश्चन कीजिए स्टूडेंट, न्यूक्लियॉन के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है। आज स्टूडेंट हमारे बेसिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस रहेंगे, हमारे जो क्वेश्चंस रहेंगे ना स्टूडेंट वो हमारे बेसिक केमिस्ट्री से रहेंगे, ठीक है, ठीक है। और इसमें स्टूडेंट हम एटॉमिक मॉडल, जैसे फर्स्ट चैप्टर जो है हमारा atomic model, atoms and molecules, ठीक है, एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, ठीक है, इनकी हिस्ट्री, कौन से साइंटिस्ट ने क्या डिस्कवर किया, ठीक है, और एटम्स के बारे में, मॉलिक्यूल्स के बारे में, यह इन्हीं क्वेश्चंस के अंदर हम देखेंगे, ठीक है जी। तो आपके बेसिक्स यहाँ पे टॉपिक भी कवर होंगे और आपके एमसीक्यू आप प्रैक्टिस भी करोगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, कहता था न्यूक्लियॉन आर what. पहला ऑप्शन है कहता है protons and electron, second option कहता है electron and, uh, sorry neutron and electron, third option कहता है proton and neutron, and fourth option है हमारा नन ऑफ these. Nucleon के ऊपर क्वेश्चन है, कहता है व्हाट इज न्यूक्लियॉन। तो क्या होता है स्टूडेंट न्यूक्लियॉन, बताओ क्या चीज है। See here student, see here, हमारा जो एटम है, अगर आप एटम को ध्यान से देखो, अच्छा सबसे पहले तो आपको यही क्लियर होना चाहिए what is atom. See here student, जितना भी यूनिवर्स में जितना भी मैटर आपको दिख रहा है इस टाइम पे, जो भी मैटर है, ठीक है, ये हर चीज़ जो है वो एटम से बनी हुई है, ठीक है। जैसे हमारा बायोलॉजी में हम पढ़ते हैं ना कि हमारा जो बेसिक यूनिट है for living organism that is cell. हर एक ऑर्गेनिज्म किससे बना हुआ है, सेल से बना हुआ है। It may be unicellular, it may be multicellular. जैसे हम लोग जो हैं हम मल्टी सेलुलर हैं, हमारे अंदर 50 ट्रिलियन के आसपास सेल्स हैं जो आपस में कंबाइन करके पूरा एक ऑर्गेनिज्म बनाया हुआ है, राइट। और यूनिसेलुलर मीन्स कि हो सकता है कि कोई ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, कोई एक ऐसा you know कोई एक टाइनी ऐसा कुछ ऑर्गेनिज्म भी हो सकता है स्टूडेंट जो सिर्फ और सिर्फ एक सेल से बना हो, ठीक है, ओके। तो बिल्कुल वैसे ही स्टूडेंट हमारा जितना भी मैटर है स्टूडेंट वो सब किससे मिलकर बना हुआ है, एटम से मिलकर बना हुआ है। एटम मिलकर आगे फर्दर मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, मॉलिक्यूल्स बनकर मिलकर कंपाउंड्स जनरेट करते हैं, एंड then फिर हमारा मैटर जनरेट होता है, ठीक है जी, ओके। आप कोई भी मैटर ले लीजिए, आप आयरन ले लीजिए, वुड ले लीजिए, आप सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम कुछ भी ले लीजिए, उसके अंदर आपको उनके एटम्स ज़रूर मिलेंगे, ठीक है, ओके। तो एटम के अंदर जो है हमारा वो कैसा होता है स्टूडेंट, राउंड स्फीयर हो होता है। इसके अंदर मेन तीन तरीके के हमें सब पार्टिकल्स मिलते हैं। पहला स्टूडेंट हमें मिलता है इलेक्ट्रॉन। बहुत बेसिक केमिस्ट्री है स्टूडेंट, आप सबने पढ़ी होगी, इतनी केमिस्ट्री आपने अपनी क्लास में ज़रूर पढ़ी होगी स्कूल लेवल पे। इलेक्ट्रॉन होता है, दूसरा हमारा होता है प्रोटॉन, एंड थर्ड जो हमारा सब पार्टिकल होता है that is our neutron, जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बाहर बाहर ऑर्बिट्स के अंदर क्या करते रहते हैं, रिवॉल्व करते रहते हैं। और जो हमारा प्रोटॉन होता है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है स्टूडेंट, हमारा जो प्रोटॉन होता है वो लाई करता है एटम के न्यूक्लियस के अंदर, एटम के न्यूक्लियस के अंदर। This is the nucleus. और जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बाहर क्या करते रहते हैं, शेल्स के अंदर रिवॉल्व करते रहते हैं, मतलब कि घूमते रहते हैं इस पॉजिटिव चार्ज के चारों तरफ, ठीक है। बट न्यूक्लियस के अंदर हमें एक और पार्टिकल मिलता है जो बिल्कुल न्यूट्रल होता है, जिस पे कोई चार्ज नहीं होता, that we called neutron. तो प्रोटॉन के ऊपर हमारे चार्ज होता है पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता स्टूडेंट, ठीक है जी। ओवरऑल अगर मैं पूरे एटम की बात करूं तो ओवरऑल ये न्यूट्रल ही होता है, इस पे कोई चार्ज नहीं होता, ठीक है जी। ये बात आपको क्लियर हुई यहाँ पे, ओके क्लियर आपको। तो न्यूट्रॉन जो है और प्रोटॉन जो है वो न्यूक्लियस के अंदर लाई करते हैं स्टूडेंट, और ये दोनों आपस में बाइंड होते हैं with the nuclear force. Nuclear force इनको क्या करके रखती है स्टूडेंट, बाइंड करके रखती है। किसको किसको, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बाइंड करके रखती है, किसके अंदर, न्यूक्लियस के अंदर। तो उसी पे क्वेश्चन है, न्यूक्लियॉन क्या है, कुछ नहीं है स्टूडेंट, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो हैं आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, हमारा न्यूक्लियॉन बनाते हैं, ठीक है। प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज रहता है, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं रहता है और इलेक्ट्रॉन के ऊपर हमारे नेगेटिव चार्ज रहता है। Is that clear, yes और नो? ठीक है जी, क्लियर आपको स्टूडेंट, कोई डाउट तो नहीं है ना यहाँ पे? ठीक है स्टूडेंट, अगर डाउट नहीं है तो आप आगे मूव कीजिए सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। हाँ जी, ओके, तो सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं स्टूडेंट हम। पढ़ लिया आपने क्वेश्चन? ठीक है जी, ठीक है जी, हाँ जी, तो पढ़िए स्टूडेंट। कहता था isotope of deuterium, see here student, isotope of isotope deuterium of hydrogen has what? पहला कहता है no neutron one proton, one neutron two proton, one electron two neutron, one proton and one neutron. क्या चीज़ है ये आइसोटोप, पहले तो ये समझो आप। सबसे पहले तो आपको आइसोटोप कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि आइसोटोप है क्या भाई, ठीक है। सी here student, isotope का मतलब होता है कि एक ऐसी एलिमेंट, ऐसी एलिमेंट स्टूडेंट हमारे पीरियोडिक टेबल के अंदर जिनका सेम रहे क्या, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या रहे सेम, और डिफरेंट रहे क्या एटॉमिक मास, क्या रहे डिफरेंट रहे क्या एटॉमिक मास।
अब आपका मेरे से कॉन्सेप्ट होगा, मेरे से क्वेश्चन होगा कि मैम पहले तो हमें यही बता दो कि एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास क्या चीज़ होती है। तो see here student, atomic mass और अगर आपको एटॉमिक नंबर समझना है तो समझिए यहाँ पे देखिए, हाँ वन सेकेंड स्टूडेंट, वन सेकेंड, हम्म, यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझिए। हम्म, first of all try to understand what is atomic number. Atomic number समझो आप। एटॉमिक नंबर का मतलब होता है कि number of protons, number of protons present in an atom is called atomic number. Present in an, in a atom is called, is called atomic number. किसी, किसी भी, किसी भी एटम के अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन है, या मैं कहूँ कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, because both are equal, right. So उसको हम क्या बोलेंगे स्टूडेंट, उसको हम बोलेंगे atomic number. Is that clear, yes और नो? क्लियर है। सेकेंड चीज है स्टूडेंट हमारे पास एटॉमिक मास। अभी ये क्या चीज है? एटॉमिक मास का मतलब है स्टूडेंट नंबर ऑफ प्रोटॉन, क्या, number of protons plus number of, number of new, neutron, number of protons, number of neutron. तो दोनों ही चीजें हैं स्टूडेंट। एटॉमिक नंबर क्या है हमारा, number of protons. Atomic mass में number of proton plus number of neutron. आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए स्टूडेंट, ठीक है, कॉपी में लिख लीजिए स्टूडेंट, किसी भी बच्चे को गलत नहीं करना है। यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली बनते हैं। दोनों ही क्वेश्चन स्टूडेंट लग रहे होंगे आपको बहुत ईजी हैं, आपको लग रहे होंगे कि अरे बहुत ईजी क्वेश्चन है, बट जब करते हैं स्टूडेंट बहुत क्वेश्चन गलत करते हैं इसमें से। मेरी क्लास के अंदर खुद के अंदर बच्चे बहुत ऐसे क्वेश्चंस को गलत करते हैं बिकॉज उनको लगता है कि बहुत ईजी क्वेश्चन है, बट एक्चुअल में वो ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में क्वेश्चन गलत कर जाते हैं, ठीक है। तो दो आइसोटोप क्या है, अच्छा अब, अब आते हैं हम क्वेश्चन के ऊपर। अब क्वेश्चन पे आओ स्टूडेंट, अब क्वेश्चन पे अब आओ, देखो अब क्वेश्चन पे आओ। अच्छा सी here student, जो हमारा हाइड्रोजन है, जो हमारा हाइड्रोजन एलिमेंट है स्टूडेंट, इसके तीन क्या है हमारे पास आइसोटोप है। पहला आइसोटोप है प्रोटियम, पहला आइसोटोप है प्रोटियम स्टूडेंट, एच वन और यहाँ पे भी वन। दूसरा है स्टूडेंट ड्यूटीरियम, जिसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। दूसरा है ड्यूटीरियम, मैं पूरा नहीं लिखूंगी यहाँ पे, ठीक है। ड्यूटीरियम चलो लिख देती हूँ। इसका होता है स्टूडेंट एच ऊपर टू नीचे वन। ये थोड़ा सा पेन आज ठीक से नहीं चल रहा है, ठीक है, so please cooperate with me, ठीक है। जो मैं बोल रही हूँ बस आप उसको ध्यान से सुनिए, ठीक है। दूसरा है स्टूडेंट ट्रीटियम, दूसरा क्या है हमारे पास ट्रीटियम, जिसका होता है एच थ्री वन। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो देखो कि एटॉमिक जो नंबर है वो सेम ही है तीनों में, तीनों हाइड्रोजन के आइसोटोप में नंबर सेम है। बट अगर आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर ध्यान दो तो एटॉमिक मास तीनों में अलग है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या है, वन का मतलब क्या है यहाँ पे, ये क्या है एटॉमिक मास, एटॉमिक मास का मतलब number of proton plus neutron. तो उसका मतलब क्या है, एक प्रोटॉन है यहाँ पे और न्यूट्रॉन कितने हैं, जीरो, न्यूट्रॉन है ही नहीं क्योंकि फिर तो नंबर डबल होता है। अगर आप ड्यूटीरियम को देखो तो यहाँ पे क्या है स्टूडेंट, हमारे पास एक तो प्रोटॉन है, दो नंबर है ना, और एक ही हमारे पास क्या होगा, न्यूट्रॉन होगा, तभी तो यहाँ पे दो आया है। एटॉमिक मास का मतलब ही ये होता है number of proton plus number of neutron. यहाँ पे थ्री है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे क्या होगा, वन प्रोटॉन होगा और हमारे पास क्या होगा, टू न्यूट्रॉन होगा। अब आप कहोगे कि मैम यहाँ पे टू प्रोटॉन हो सकता है, अरे नीचे भी तो ध्यान दो ना बच्चे, यहाँ पे वन का मतलब क्या है, इस एक का मतलब क्या है, इस एक का मतलब है नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन तो एक ही है, जो एक्स्ट्रा होगा वो क्या होगा, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन ही होंगे। यहाँ पे हमारे पास, यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना, एक ही है बच्चे, क्योंकि एटॉमिक नंबर से हम कैलकुलेट किस लिए करते हैं, एटॉमिक नंबर किस लिए कैलकुलेट करते हैं, प्रोटॉन के लिए कैलकुलेट करते हैं, यस और नो। तो ये वन है हमारे पास, तो यहाँ टू है स्टूडेंट, इसका मतलब क्या है, जो एक्स्ट्रा है वो हमारा न्यूट्रॉन है। यहाँ पे थ्री, इसका मतलब वन प्रोटॉन है प्लस टू न्यूट्रॉन है। ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई? Are you getting my point और नो, यस और नो? ओके, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ होगा, one proton and one neutron. Clear हुई बात, यस और नो? डन है? हाँ जी, तो डन है तो आगे मूव करते हैं। हाँ जी, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, कहता था electrons present in the outermost shell are called what? The electron present in the outermost shell are called what? ठीक है, इलेक्ट्रॉन जो हमारे आउटर मोस्ट शेल में प्रेजेंट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं?
क्या कहते हैं उसको हम, द इलेक्ट्रॉन जो हमारे प्रेजेंट होते हैं आउटर मोस्ट शेल में। See here student, see here student, आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देती हूँ, एक साइंटिस्ट ने दिया था ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। अच्छा, नील बोहर ने ये कॉन्सेप्ट दिया था, बोहर ने एक कॉन्सेप्ट दिया था, उसको समझिए आप। बोहर ने क्या कॉन्सेप्ट दिया, उन्होंने बोला कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं हमारे, वो न्यू न्यूक्लियस के चारों तरफ एक पर्टिकुलर ऑर्बिट के अंदर क्या करते रहते हैं, रिवॉल्व करते रहते हैं, ठीक है। एक पर्टिकुलर ऑर्बिट के अंदर वो क्या करते रहते हैं, रिवॉल्व करते रहते हैं। और इन शेल्स को, इन्हीं ऑर्बिट्स को, इन्हीं शेल्स को उसने नाम दिया के, एल, एम और एक शेल और बना लेते हैं हम यहाँ पे एन। और वो यहाँ पे टू एन स्क्वायर का एक हमें फॉर्मूला देता है, टू एन स्क्वायर का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें के शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, हमारी पहली शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, ठीक है, ये बात किससे तय होगी, सी here student. वो कहता है एन की जगह पे आप वो रखिए टू एन, पहली शेल है हमारी, फर्स्ट शेल है, यहाँ पे आप वन कीजिए और इसका स्क्वायर कीजिए, तो कितना आंसर आएगा, टू। तो इसका मतलब मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स जो हैं के शेल के अंदर, मतलब कि फर्स्ट शेल के अंदर, पहली शेल के अंदर कितने आएंगे, दो आएंगे। यस और नो। ये नील बोहर का कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट, बोहर मॉडल कहते हैं इसको, हम कहते हैं हम इसको। इसको समझिए स्टूडेंट आप ध्यान से, नहीं समझोगे आपका ये क्वेश्चन कभी नहीं हो सकता। अच्छा, एल का निकालिए, एल का निकालिए स्टूडेंट, तो एल का क्या होगा, एल का क्या होगा स्टूडेंट, टू है। अच्छा, एल कौन सी है, सेकंड नंबर वाली शेल है, यहाँ पे आप टू मल्टीप्लाई कीजिए और ऊपर कीजिए स्क्वायर, कितना बना, एट। यस और नो, एट बन गया। इसका मतलब मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं, आठ। और नेक्स्ट कितने आएंगे, नेक्स्ट में कितने आएंगे, थर्ड शेल है तो टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, ब्रैकेट में थ्री और इसका स्क्वायर, तो कितने हो गए, कितने हो गए स्टूडेंट, एटीन, है ना। तो इसका मतलब क्या है, जो हमारा ये, अ, शेल जो है, पहले शेल में हमारे कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, वन, दूसरे में एट, तीसरे में हमारे में एटीन। अच्छा, इसने यहाँ पे एक रूल और भी बताया, वो रूल क्या था, इसको आपने ध्यान से देख लिया, यस और नो। तो आप देखिए, इसने ये बोला कि जब तक आपका जब तक आपका इनर शेल फुल नहीं हो जाता, फुल नहीं हो जाता, कभी भी आपका आउटर शेल फिल नहीं हो सकता। मतलब सबसे पहले आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो पहले इनर शेल में फिल होंगे, जब वहाँ पे मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स हो जाएँगे उसके बाद जो है वो अगले शेल में इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे। इसका मतलब क्या है, जो हमारा सबसे इनर शेल है कौन सा, के शेल, उसके अंदर पहले दो इलेक्ट्रॉन फिल होंगे और अगर इलेक्ट्रॉन बच जाते हैं फिर वो नेक्स्ट शेल के अंदर आएँगे, फिर वो नेक्स्ट शेल के अंदर फिल होंगे, ठीक है जी। और जो हमारा बाहर का शेल है, जो आउटर मोस्ट शेल है, जिसके अंदर अंदर भरने के बाद जो बचे हुए इलेक्ट्रॉन है जो वो यहाँ पे फिट हो गए, ठीक है, जो हमारा आउटर मोस्ट शेल होगा उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे स्टूडेंट, उसी को हम क्या कहते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। सॉरी, इसको नहीं, ये वाला ऑप्शन आएगा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। तो आउटर मोस्ट शेल के अंदर जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। Is that clear, yes और no? Is that clear, yes और नो? क्लियर है स्टूडेंट? डन है? ठीक है जी, तो डन है तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। फोर्थ नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट। कहता था alpha particle contain what? Alpha particle के ऊपर क्वेश्चन है स्टूडेंट, वही फैक्ट, फैक्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, फैक्चुअल क्वेश्चन है, आप पढ़िए इसको। सबसे पहले तो स्टूडेंट आपको ये पता होना चाहिए कि अल्फा पार्टिकल्स के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तीन तरीके के हमारे पास, अ, पार्टिकल्स होते हैं, पहले अल्फा, दूसरे हमारे पास बीटा, बीटा के ऊपर कौन से चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। और एक होती है हमारे गामा पार्टिकल्स, गामा, ठीक है, और गामा के ऊपर कौन सा चार्ज होता है स्टूडेंट, कोई चार्ज नहीं होता, इट इज न्यूट्रल। अब क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा student B, two positive charge and four mass unit होगा इसका। टू पॉजिटिव चार्ज होगा स्टूडेंट इसके ऊपर और फोर इसका मास यूनिट होगा। हाँ जी, नेक्स्ट अटेम्प्ट कीजिए। फाइव कहता था atomic number of sodium is eleven. तो किसी भी पीरियोडिक टेबल को अगर आप ध्यान से देखो तो अब देखो सोडियम को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एन से, एन ए से। अच्छा, जो हमारा एटॉमिक नंबर होता है स्टूडेंट उसको हम लिखते हैं नीचे, नीचे लिखते हैं। अच्छा, मास को हमेशा ऊपर लिखते हैं, ठीक है। तो इट हैज व्हाट, तो आप देखिए नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने, eleven, number of proton plus neutron कितने हैं, ट्वेंटी थ्री। आप क्या करो, ट्वेंटी थ्री के अंदर से इलेवन माइनस कर दो, अब बताओ कितनी वैल्यू आएगी। नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो इक्वल ही होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो अब आप इसकी मुझे वैल्यू निकाल के बताओ कितनी होगी, जल्दी से बताओ।
हम्म, कितनी होगी स्टूडेंट? थ्री टू वन, तो इसका मतलब क्या होगा? अच्छा, इलेवन हमारे क्या होंगे स्टूडेंट, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ये डिसाइड है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने होंगे? ट्वेल्व। तो सेकंड ऑप्शन होगा हमारे पास यहाँ पे करेक्ट, ट्वेल्व प्रोटॉन्स होंगे और इलेवन क्या होंगे? न्यूट्रॉन्स होंगे। Sorry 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 sorry, नहीं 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 नहीं, हाँ यही होगा और क्या होगा। हम्म, सही है, करेक्ट है, ठीक है। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट। ठीक है जी। अच्छा, इलेवन नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। कहता था electronic configuration of chlorine is what. Chlorine का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताना है आपको, ठीक है। तो इसके लिए स्टूडेंट आपको सबसे पहले तो किसी भी चीज़ का कॉन्फ़िगरेशन होना से पहले से पता, आपको उसका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। तो जो हमारा क्लोरीन है स्टूडेंट, उसका एटॉमिक नंबर होता है स्टूडेंट हमारा कितना होता है, अ, सेवनटीन होता है। तो अब आप कर लो, पहले, अ, शेल में, अ, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, दो, और फिर कितने होंगे आ-, अगले में, नेक्स्ट में के एल में कितने होंगे, एट, और उसके बाद जितने बचे, कितने इलेक्ट्रॉन बच गए हमारे पास, सेवन, तो टू एट सेवन। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, थ्री हमारा, टू एट सेवन, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी क्लोरीन की। आगे चलिए, हाँ जी, सेवन बताइए। कहता the isotope use to remove the brain tumours and treatment of cancer is what. ये सबको पता होता है स्टूडेंट, आइसोटॉप जिसको हम ब्रेन ट्यूमर के लिए और कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज करते हैं, that is our cobalt sixty. Cobalt sixty को यूज करते हैं स्टूडेंट। ये आइसोटॉप है किसका, कोबाल्ट का, ठीक है। आइसोटॉप है और एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। रेडिएशन थेरेपी इसमें हम यूज करते हैं, radiation therapy, radiation therapy use करते हैं स्टूडेंट इसमें हम, ठीक है, टू क्योर अवर कैंसर। कुछ नहीं है स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल मान लो ये हमारा कैंसर है या ट्यूमर है, ये उसमें सेल्स हैं, इसमें हम क्या करेंगे, कोबाल्ट सिक्सटी को यूज़ करेंगे और जो उसमें से रेडिएशंस निकलेंगे वो उससे हम इन सेल्स को क्या करेंगे, किल करेंगे, ठीक है। ओके ओके, हाँ जी, एट्थ नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। कहता है in an alpha scattering experiment few alpha particles rebounded because what. ठीक है, आपको पता है रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट आपको याद ही होगा स्टूडेंट। तो रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट क्या था, क्या था रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट? देखिए स्टूडेंट, उसने क्या किया, एक गोल्ड शीट ली, बहुत ही थिन गोल्ड शीट लेता है वो, बहुत ही थिन गोल्ड शीट लेता है वो, और उसके बाद वो क्या करता है स्टूडेंट, यहाँ पे अल्फा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करता है। अल्फा पार्टिकल्स की क्या करता है, बम्बार्डमेंट करता है। और अभी मैंने आपको बताया अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं। अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं स्टूडेंट, नेगेटिवली चार्ज होते हैं, सॉरी पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। ओ my god, sorry, I am really sorry student. Alpha particles के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये हमारे एटम है स्टूडेंट, एटम के बीचों बीच क्या है, सेंटर में हमारा न्यूक्लियस है, जिसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। और आपको ये कॉन्सेप्ट तो क्लियर ही होगा, पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज को क्या करता है, हमेशा रिपेल करता है। पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करेगा, रिपेल करेगा। पॉजिटिव चार्ज हमेशा नेगेटिव चार्ज को क्या करेगा स्टूडेंट, अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो सी here student, तो कुछ अल्फा पार्टिकल्स जो आ रहे हैं उस, अच्छा जो हमारे अल्फा पार्टिकल्स आ रहे हैं उनके ऊपर क्या पॉजिटिव चार्ज है, और जैसे ही वो न्यूट्रॉन के साथ, जब जैसे ही वो न्यूक्लियस के साथ स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, टकराएँगे, तो हमारे न्यूक्लियस के ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, और अल्फा पार्टिकल के ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज है, वो रिपेल करेंगे और वापस से रीबाउंड कर जाएँगे, वापस से क्या कर जाएँगे, रीबाउंड कर जाएँगे। तो इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज जहाँ पे होगा वहीं पे वो क्या करेगा, रिपेल करेगा उसको, और वो वापस जाएगा। But in case of Rutherford model, जब उसने ये एक्सपेरिमेंट किया तो उसने तीन चार चीज़ें नोट की स्टूडेंट जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। पहली चीज़ उसने जो नोट की वो ये नोट की कि ज़्यादातर जो एटम के अंदर स्पेस है, ज़्यादातर एटम के अंदर जो स्टूडेंट स्पेस है वो क्या है, एम्प्टी है। पहली चीज़ उसने ये नोट की अपने एक्सपेरिमेंट से, मतलब उसने देखा कि ज़्यादातर जो मेरे अल्फा पार्टिकल्स थे वो सीधे सीधे निकल गए without any deflection, without any deflection वो सीधे सीधे निकल गए। इसका मतलब उसने ये बताया कि जो एटम के अंदर ज़्यादातर स्पेस जो है वो खाली है, ठीक है। दूसरा उसने बोला कि बहुत ही कम, बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल वापस उसी डायरेक्शन में बैक आए, मतलब कि उसी डायरेक्शन में वो रीबाउंड किए। इसका मतलब ये है कि बिल्कुल एटम के सेंटर के अंदर, बिल्कुल सेंटर में एक पॉजिटिव कॉन्सेंट्रेटेड मास है, पॉजिटिव कॉन्सेंट्रेटेड मास है स्टूडेंट, ठीक है, जिसके ऊपर चार्ज क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है जी, और बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड मास है, ठीक है। और ज़्यादातर जो उसका इससे उसको ये भी पता चला कि जो एटम का जो मास है वो ज़्यादातर न्यूक्लियस के अंदर कॉन्सेंट्रेटेड है। इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन का मास है वो बहुत ही कम है।
ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी हैवी चीज़ के साथ स्टूडेंट मान लो कोई इतनी हैवी चीज़ है उसके साथ कोई चीज़ टकराओगे तब भी वो वापस आएगी, बट अगर वो वहाँ पे उसका मास ही नहीं है, ठीक है, तो वो उसको, उसको क्या कर जाएगी, वो उसको साइड से क्रॉस कर जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से कुछ उसने मतलब you know ऐसी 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 चीज़ें उसने नोट की थी अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं, कहता alpha scattering experiment few rebound करके क्यों, तो इसका ये था, इसका आंसर जो था वो ये था, the mass of an atom is concentrated in the centre, ठीक है, ठीक है, okay, sorry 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 sorry, उसने अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग की बात की ना, तो रीबाउंड करेंगे सेकंड ऑप्शन पे, ना कि थर्ड पे। पॉजिटिव चार्ज की तो हम बात करेंगे ही ना, डेफिनेटली करेंगे स्टूडेंट, क्योंकि अ-, अल्फा पार्टिकल के ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज है और न्यूक्लियस के ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज है, उसके अंदर क्योंकि हमारा क्या है, प्रोटॉन पड़े हुए हैं, ठीक है, तो पॉजिटिव चार्ज वाला आंसर गलत होगा, सही होगा। मास वाला तो उसने वहाँ पे उसने कुछ वो दिया था, ठीक है, उसने अपनी थ्योरी के अंदर बताया था, ठीक है। तो positive charge of an atom is very little space, ठीक है, ठीक है, इसीलिए बहुत ही थोड़े एक अल्फा पार्टिकल जो है वो रीबाउंड किए, ठीक है, क्योंकि बहुत ही थोड़ा स्पेस उन्होंने क्या किया हुआ है यहाँ पे ऑक्यूपाई किया हुआ है, ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है बच्चे। तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कीजिए, कहता है which among the following is not a postulate of Dalton's atomic theory. नहीं है ये पूछा उसने, नॉट, नॉट पूछा स्टूडेंट, ये बात पे आप ध्यान दीजिए, उसने नॉट पूछा है आपसे। हाँ जी, आंसर करो स्टूडेंट, ऑप्शंस पढ़िए सारे के सारे, ध्यान से ऑप्शन पढ़ना है। हम्म, अच्छा, पहला तो ये बोल, पहला तो ऑप्शन ये कहता है atom can not be created nor be destroyed, ये बिल्कुल सही है, उसने बोला था ये बात डाल्टन। अच्छा, सेकंड बात करते हैं, कहता है atom of different element have different sizes, mass and chemical property, इसको छोड़ते हैं एक बार, थर्ड पे आते हैं। कहता है atoms of same element can combine in only one ratio to produce more than one any one compound. कहता है एक कंपाउंड जनरेट करने के लिए वो एक पर्टिकुलर रेशो में ही वो क्या करेंगे, अ, you know combine करेंगे। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, डाल्टन ने ये बोला था। फोर्थ ऑप्शन कहता है, कहता है atoms are very tiny particle which can not be further divided, ये बात भी डाल्टन ने बोली थी, ठीक है। अच्छा, ये उसके तीनों पोस्टुलेट थे। जो नहीं था वो सेकंड नहीं था स्टूडेंट। सेकंड में वो कहता है, कहता है एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, नहीं उसने ऐसा नहीं बोला था, उसने बोला था कि जो एटम्स हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, उनकी सेम ही केमिकल प्रॉपर्टी होती है। बट यहाँ पे क्या है, atoms of different elements have different sizes, mass and chemical property, ये बात उसकी उसकी थ्योरी में नहीं थी, तो इसलिए दैट्स वाई हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा बी के अंदर, atoms of different elements have different sizes, mass and chemical properties. ठीक है, तो बी ऑप्शन स्टूडेंट हमारा यहाँ पे करेक्ट बनेगा, नॉट. ठीक है, जो उसकी उसकी थ्योरी में नहीं था स्टूडेंट, बात थ्योरी की करनी है, ये ना हो आप वहाँ पे ये सोच के बैठो कि नहीं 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 ये स्टेटमेंट तो सही है, अरे सही है बिल्कुल है, लेकिन डाल्टन ने ये बात नहीं बोली थी, डाल्टन की थ्योरी में उसने ये पोस्टुलेट नहीं किया था। ठीक है, बात उसने डाल्टन थ्योरी की की है। ठीक है, समझ में आई बात? ठीक है, तो टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़िए आप। हाँ जी, कहता है CO2 can be easily liquefied and even solidified because why. CO2 कौन गैस के ऊपर इसने बात की है, ठीक है, ये इस पे क्वेश्चन आप बताइए मेरे को, आंसर करिए इसका। हाँ जी, टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है CO2 can be liquefied और इवन सॉलिडिफाइड because what. यहाँ पे ना स्टूडेंट एक मिस्टेक हो गई, यहाँ पे ना सेम सिंगल आएगा, single. Atoms of single element have different masses and chemical properties. ठीक है, सिंगल वर्ड आएगा यहाँ पे, ठीक है, डिफरेंट नहीं आएगा, सिंगल वर्ड। ठीक है जी, ये आप करेक्ट कर लेना। अच्छा, टेंथ क्वेश्चन पढ़िए। ठीक है, आप बताइए। कहता है CO2 can can be easily liquefied and even solidified because what. पढ़िए क्वेश्चन पढ़िए। कहता है it has weak forces of attraction, दूसरा कहता है it has comparatively more force of attraction than other gases, it has more intermolecular space, it is present in the atmosphere. तो बताइए क्या है? तो सबसे पहले स्टूडेंट इसको इजीली लिक्विफाइड किया जा सकता है और इवन सॉलिडिफाइड किया जा सकता है। कैसे? CO2 गैस को स्टूडेंट अगर आप प्रेशराइज करो तो उसको इवन आप सॉलिडिफाई भी कर सकते हो, जिसको हम ड्राई आइस कहते हैं।
जिसको हम डीप रेफ्रिजरेटर के अंदर यूज़ करते हैं, रेफ्रिजरेशन के अंदर यूज़ करते हैं, इसको हम ड्राई आइस कहते हैं student. It is just a C O two solidified gas है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो it has weak forces of attraction, that's why आप इसको प्रेशर के थ्रू, ठीक है, आप इसको थ्रू पिस्टल के थ्रू अगर आप इसको प्रेशराइज करो तो सी ओ टू गैस को आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट सॉलिडिफाई कर सकते हो student, because it has weak forces of attraction. Clear है स्टूडेंट ये बात आपको यहाँ पे डन है, ठीक है, ओके, ठीक है जी, ठीक है बच्चे, ओके। नेक्स्ट पढ़िए, कहता है which of the following has the highest kinetic energy. किसकी काइनेटिक एनर्जी सबसे ज्यादा होगी, तो that is our, किसकी होगी बताना मेरे को, हाईएस्ट काइनेटिक एनर्जी पूछा उसने। पार्टिकल्स ऑफ आइस बिल्कुल नहीं हो सकती, नहीं वाटर की भी नहीं, particles of water at hundred नहीं, पार्टिकल्स ऑफ स्टीम सबसे ज़्यादा भाप की होती है स्टूडेंट। बॉइलिंग वाटर के अंदर आप हाथ डाल दो उतना ज़्यादा आपको नुकसान नहीं होगा जितना आपको स्टीम से होता है। थोड़ी सी भाप लग जाए आप देखो आपको कितनी ज़्यादा जलन होती है, राइट, वाई, ठीक है, पार्टिकल्स ऑफ स्टीम। नेक्स्ट है Bose Einstein condensate have what, तो क्या होता है बोस आइंस्टीन, ये हमारा फिफ्थ स्टेज है स्टूडेंट, किसकी, मैटर की, फिफ्थ स्टेज है स्टूडेंट ये मैटर की, बोस आइंस्टीन। उसमें वो क्या कहता है कि अगर किसी मैटर को, अगर किसी सॉलिड मैटर को स्टूडेंट अगर एब्सोल्यूट जीरो केल्विन पे अगर मैं ले जाऊं तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी, पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी होगी, वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसका मतलब very low kinetic energy, very low kinetic energy. Bose Einstein condensate में वो यही बोलता है, ये एक तरीके का फिफ्थ स्टेज ऑफ मैटर है। इसको हमारे बोस, जो हमारे इंडियन साइंटिस्ट थे और आइंस्टाइन ने इस पे थ्योरी दी थी कि अगर किसी सॉलिड मैटर को अगर वो zero degree, zero degree kelvin पे अगर हम ले जाएं, उसको जीरो केल्विन पे अगर हम ले जाएं, एब्सोल्यूट जीरो केल्विन टेम्परेचर पे अगर हम ले जाएं, तो उस सॉलिड मैटर की जो पार्टिकल्स हैं उनकी जो काइनेटिक एनर्जी है इट कैन बी जीरो, ठीक है, so very low kinetic energy. हाँ जी, नेक्स्ट स्टूडेंट कहता है which of the following is most suitable for summer, cotton, nylon, polyester, silk, obviously cotton. Next है which of the following is incorrect, incorrect पूछा स्टूडेंट इसने, तो fluorescent tube and neon sign bulbs consists of plasma, बिल्कुल प्लाज्मा होता है, ठीक है। प्लाज्मा क्या होता है, एक ऐसी stage of fourth stage of matter है स्टूडेंट हमारा प्लाज्मा, जिसके अंदर आयोनाइजेशन हो जाती है। गैस से भी आगे वाली स्टेज है स्टूडेंट, गैस से भी आगे वाली स्टेज है जिसमें स्टूडेंट गैस हमारी जो क्या हो जाती है, वैसे तो मैटर की तीन हमारी मेन स्टेजेस होती हैं, सॉलिड, लिक्विड और हमारा गैस, लेकिन गैस से भी ऊपर वाली स्टेज है स्टूडेंट जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं, जहाँ पे आयोनाइजेशन हो जाती है।
जहाँ पे गैस आयोनाइज्ड हो जाती है। The gas gets ionized when electrical energy flows through it, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। कहता है it consists of super energetic and super excited particle, बिल्कुल, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो एटम को छोड़कर बाहर हो जाते हैं। अच्छा, डी कहता था plasma glows with colour which does not depend, which does not depend upon the nature of gas, नहीं बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जो प्लाज्मा ग्लो करता है स्टूडेंट और उसमें जो कलर आता है वो हमारे गैस के नेचर पे डिपेंड करता है स्टूडेंट, डेफिनेटली करता है, ठीक है। तो हमारी डी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगी स्टूडेंट, इनकरेक्ट होगी, ठीक है, प्लाज्मा के बारे में, बाकी तीनों सही है हमारी, ठीक है जी। इसी के साथ स्टूडेंट हमारा ये लेक्चर और ये सेशन हमारा ओवर होता है। ये सेशन आपको कैसा लगा student, please do comment student, right. और भी कोई टॉपिक अगर आपको you know समझ में नहीं आ रहा, आपको लगता है कि इस टॉपिक पे आप कोई वीडियो लेकर आइए, ठीक है, तो भी आप मुझे बता सकते हैं स्टूडेंट। कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तब भी स्टूडेंट आप कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा abhimanu IAS की साइट पे जाके, इवन आपको कोई डाउट है तो भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट, इसी के साथ हम ये सेशन यहाँ पे ओवर करते हैं। Thank you, thank you so much, have a nice day.